तो आप ये मानते हैं कि आपको लगता है कि जो एंड रिजल्ट है, या अगर विकास की सही परिभाषा की हम बात करें तो ग्लोबलाइजेशन के ज़रिए नहीं होकर के गांधी के ज़रिए और ग्राम स्वराज के ज़रिए ही होनी चाहिए।
गांधी के जरिए
और
नहीं, आज ना कल जाना ही पड़ेगा उनके पास, उसके बगैर रास्ता नहीं है। जो भी विकास हो रहा है ये बुनियादी चरित्र इसमें मुनाफे का है, इसके पीछे जो असली मंशा है वो। और ये दुनिया में बड़ी लड़ाई है, जैसे माँ बच्चे को पालती है तो उसमें कोई बिजनेस नहीं होता, मुनाफा बाजार का बेसिक चरित्र है और माँ का चरित्र प्रेम है। तो गांधी का चरित्र भी बेसिकली प्रेम है।
नमस्कार, Bharatika में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत पर, गांधी पर और आज की परिस्थितियों पर। और हमारे साथ खास मेहमान देश के वरिष्ठ पत्रकार और लब्ध प्रतिष्ठित लेखक Arvind Mohan जी होंगे। अरविंद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Bharatika पर।
नमस्कार।
अरविंद जी, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। श्री राम मंदिर का उद्घाटन हो चुका है और रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। अब आज की तारीख में अगर रामराज्य की परिकल्पना की बात करें तो क्या ये वो रामराज्य है जो गांधी सोचा करते थे?
नहीं, गांधी भी जो रामराज सोचते थे उसकी भी परिभाषा उन्होंने बहुत साफ नहीं की, और वो एक लगातार दूर होने वाला टारगेट था कि जो हासिल हो गया उसके बाद और क्या अच्छा हासिल हो सकता है, क्योंकि वो बने बनाए किसी फॉर्मूले पे उस तरह से भरोसा नहीं करते थे। जो तुलसीदास ने लिखा वो उसकी बहुत तारीफ़ करते थे, तुलसीदास की बहुत, लेकिन इसके बाद भी उनका रामराज जो है वो बहुत रैशनल था और उसमें गरीबों के लिए, कमज़ोर के लिए, न्याय के लिए काफ़ी सारी गुंजाइश थी, और वो लगातार बदलने वाला टारगेट भी था जो गरीबों के हक का ही था। तो इसलिए रामराज गांधी का कोई बना बनाया फॉर्मूला नहीं है। रामराज वो ज़रूर कहते थे अपना लक्ष्य, लेकिन वो रामराज वो गोस्वामी जी द्वारा वर्णित रामराज्य है या किसी और ने राम के राज्य का जो वर्णन किया है वो नहीं है। गांधी का रामराज उनके कल्पना का है और वो कल्पना जल्दी पूरी होने वाली नहीं है। किसी भी स्टेट मशीनरी से वो कल्पना पूरी करना मुश्किल काम है, असंभव नहीं है, मुश्किल है। और उस कसौटी पे अभी की सरकारें बहुत ठहरेंगी नहीं जब गांधी की कसौटी को लागू करेंगे।
आज का जो दौर है, आज का जो समाज है, मैं पिछले 5-10 सालों की बात नहीं कह रहा, अगर पिछले 20-25 सालों का जो पूरा बदलाव देखें, खास तौर पर अगर हम नरसिम्हा राव की सरकार आने के बाद से भारत का बदलाव देखें और अभी तक का देखें, पिछले 30 सालों में जो चीज़ें परिवर्तित हुई हैं, उसमें आप आज के दौर में अगर गांधी होते तो ऐसा क्या बदलाव प्रेफर करते हो?
देखिए, तीन फोर्सेज बहुत पिछले 30 साल 25 साल में तीन फोर्सेज हिंदुस्तानी समाज में बहुत ताकतवर ढंग से दखल तीन फोर्सेज ने दिया है, मंडल ने, मंदिर ने और ग्लोबलाइजेशन ने। तो तीनों के टारगेट अलग अलग हैं। मंदिर वाले अपना हिंदुस्तानी राष्ट्रवाद को, हिंदू राष्ट्रवाद को उभार के, हिंदुओं को एक करके और उससे कुछ हासिल करना चाहते हैं। मंडल के लोग पिछड़ों को आगे करके समाज में बराबरी की लड़ाई लड़ना चाहते हैं। और ग्लोबलाइजेशन के पीछे दुनिया की बड़ी आर्थिक ताकतें हैं जो मुनाफा कमाना चाहती हैं ज़्यादा से ज़्यादा, और जो इलाके, जो बाज़ार, जो नेचुरल रिसोर्स, जो फाइनेंशियल रिसोर्स उनके कब्जे से बाहर रह गए हैं, उन पे कब्जा करना चाहती हैं। तो ग्लोबलाइजेशन का प्रोजेक्ट जो है कायदे से काफ़ी बड़ा है, और अगर आप 25-30 साल का बदलाव देखेंगे तो आपको इन तीनों के चलते बदलाव दिखाई देगा। मंडल के चलते भी सारे पार्लियामेंट, सारी विधानसभाएं, राजनीति का चरित्र काफ़ी बदल गया है। मंदिर ने भी काफ़ी बदलाव किया है, सत्ता में बदलाव से लेके हिंदू समाज के अंदर भी ऐसी असंभव चीज़ें कर दी इन लोगों ने जिसकी जल्दी कल्पना नहीं थी। जैसे हम पूरे मिथिला के लोग ये मानते थे कि सीता को बहुत कष्ट हुआ राम से शादी में, तो इसलिए राम की पूजा मिथिला में ज़्यादा नहीं होती थी। शिव जी वहाँ के लिए प्रेफर्ड हैं और शिव और पार्वती की जोड़ी को बहुत, और राम के लिए कोई गाना बजाना जल्दी नहीं था। बल्कि रामनवमी का मुझे याद है अपने बचपन का, रामनवमी का हमारे यहाँ पूजा सिर्फ थोड़े से सरयूपारीण ब्राह्मण लोगों के परिवारों में होता था। अदरवाइज रामनवमी की पूजा, रामनवमी हमारे यहाँ इसलिए पूछा जाता था कि सूरज ऊपर होने लगा है तो उस दिन नया चूल्हा पड़ेगा, नया ये, तो पूजा पाठ के लिए रामनवमी का महत्व नहीं था। उस मिथिला से इतनी बड़ी संख्या में बाहर आ रहा है और लोग खुश होके आ रहे हैं, और वो भी ऐसी मूर्ति या ऐसे मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के लिए जिसमें सीता नहीं है, वो सीता के पति हैं और बस इतने ही भर है, सीता नहीं है। तो अपनी बेटी का अपमान जहाँ हुआ है उस जगह के लिए इतना, और ये बदल दिया इन लोगों ने, जिन लोगों ने राम मंदिर आंदोलन चलाया। और ऐसा एक बदलाव नहीं है, ऐसा पचासों बदलाव दिखाई दे रहा है कि जिस हम लोग मंदिर आंदोलन के सपोर्टर नहीं हैं शुरू से, हमको उसमें कई तरह की कमियां दिखाई देती, लेकिन जितनी कल्पना हमने की थी उससे ज़्यादा सफल इसलिए भी होता जा रहा है कि उन्होंने समाज में उससे ज़्यादा बदलाव कर दिया। लेकिन जो तीसरी ताकत आई है ग्लोबलाइजेशन, उसने हिंदुस्तान में और गरीब देशों के इकोनॉमी में और बड़ा बदलाव किया है। और वो बदलाव हमारे यहाँ भी दिखाई दे रहा है कि एक बड़ा मिडिल क्लास तैयार हुआ है, एक ज़्यादा अमीर ग्रुप तैयार हुआ है, और फिर जो गरीब लोग हैं उनका एक प्रोसेस अलग हुआ है कि अमीरी में इतना पैसा किसके हाथ में आ गया, गरीबों के पास कितना रह गया। और उससे भी ज़्यादा जो दिखाई देता है कि जो इलाके वर्जिन थे, जो नेचुरल रिसोर्स वर्जिन थे, उन सब पे कब्जे की लड़ाई, वो बाज़ार जहाँ नहीं पहुँचा था, अब ऐसी ऐसी छोटी जगहों पे मॉल और इसका, उससे भी ज़्यादा दिल्ली जैसे शहर में हम देख रहे हैं कि जितने भी दुकानें थी छोटी, वो वर्चुअली ख़त्म होती जा रही हैं, क्योंकि हमारे यहाँ बेरोज़गारी बहुत है और ये बेरोज़गार लड़कों से घर घर सामान पहुँचाना सुबह 6 बजे से लेके रात 12 बजे तक, तो ये जो मार्केटिंग का तरीका शुरू हुआ है, आने जाने का तरीका शुरू हुआ है, ट्रांसपोर्ट, तो ये गरीबों का एक क्लास अलग, कमज़ोरों का एक क्लास अलग बना रहा है और अमीरों का अलग बना रहा है। ये चेंज बहुत तेज़ी से हुए हैं। और संजोग ऐसा है, अच्छा माना जाए बुरा माना जाए, कि मंडल को भी बाज़ार ने अपने हिसाब से चलाया, मंदिर को भी चला रहा है, और दोनों में गलवैयाँ होता भी दिखाई देता है। लालू यादव, मुलायम सिंह ने बहुत कोशिश की कि उनके यहाँ इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टमेंट नहीं आया। ऊपर से तो हुआ कि पॉलिटिकल फैसले कराने में तो करा लिया, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं आया। लालू यादव एक ज़माने में रिलायंस के लोगों को लेके, टाटा के लोगों को लेके दुनिया भर में घूमे हैं, ईरानी उनके साथ दुनिया भर में घूमे, लेकिन लालू के राज में कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं गया। मुलायम के राज में हिंदी पट्टी में इन्वेस्टमेंट नहीं आया। बीजेपी ये कोशिश करती जा रही है, इसके बावजूद बीजेपी के राज में भी अभी किसी हिंदी पट्टी में ढंग से इन्वेस्टमेंट बाहर का नहीं हुआ है। जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है वही गुजरात, महाराष्ट्र और दक्षिण में होता जा रहा है। तो ये फ़र्क आ रहा है बहुत, और इन दोनों ताकतों को एब्जॉर्ब करने की उसने कोशिश की है ग्लोबलाइजेशन ने। अभी वो सफल हो गया होगा ये कहना मुश्किल है, क्योंकि जिस दिन मंदिरवादों को भी मन होगा बड़े मज़े से एक पैरेलल मूवमेंट खड़ा कर सकते हैं उनके खिलाफ। और कई बार चीन के खिलाफ जब आंदोलन होता है तो लगता है कि इसमें वो स्पार्क है जिसको ये बदल सकते हैं, लेकिन वो बदला नहीं कभी। एक दौर में मंडल के लिए भी लगता था कि इनमें ये स्पार्क है कि ये ग्लोबलाइजेशन के खिलाफ या मंदिर के खिलाफ ढंग से लड़, लेकिन उनका लीडरशिप और नालायक साबित हुआ। मंदिर का लीडरशिप उस कंपेरिजन में बेहतर है, मंडल का लीडरशिप उस कंपेरिजन में और नालायक साबित हुआ। तो इसलिए उसको एब्जॉर्ब करना, उस मूवमेंट को कंट्रोल कर लेना बहुत जल्दी और बहुत छोटे फंड से, मैं कहूँगा बहुत छोटा कैपिटल उसमें लगा, और मंडल आंदोलन को बाजार ने अपने कब्जे में कर लिया। मंदिर उस कंपेरिजन में बड़ा आंदोलन है, लेकिन ये भी अभी उसके चंगुल से बाहर नहीं है। आप बाजार और मंदिर आंदोलन का मेल बड़े हिसाब से देख सकते हैं। टॉप के जितने भी मंदिर आंदोलन या बीजेपी के नेता हैं, सबके बच्चे विदेशों में पढ़ रहे हैं, सबकी नौकरी, सबके बिजनेस के छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्ट बाहर की कंपनियों से, जो भी बिजनेस में है उस, तो ये बहुत छोटी चीज़ें हैं जो दे के वो ताकत हासिल कर रहा है। तो वो है, पोटेंशियल है, लेकिन अभी उस पोटेंशियल की तरफ ये चीज़ें मुड़ी नहीं। और बाज़ार अपना काम बहुत तेज़ी से कर रहा है, और 25 साल में उसने हिंदुस्तान को या हिंदुस्तान के आसपास को जिस तेज़ी से बदल दिया है, बल्कि जलन होती है पाकिस्तान के लोगों को, नेपाल के लोगों को कि हिंदुस्तान इस तेज़ी से कैसे बदल रहा है। तो ये बदलाव बाजार ने किया है, मंडल और मंदिर ने उतना बदलाव नहीं किया।
तो जो बाजार ने बदलाव किया और इस पूरे बदलाव को अगर हम देखें तो, और फिर मैं गांधी पे लेके आता हूँ। गांधी जब ग्राम स्वराज की बात करते हैं, ज़मीन पर जाने की बात करते हैं, आखिरी व्यक्ति की बात करते हैं, तो वहाँ पर फिर ये बदलाव आज की तारीख में गांधी इसको कैसे आत्मसात करते हैं?
नहीं, गांधी तो पश्चिम की सभ्यता को शैतानी सभ्यता कहते ही हैं। हिंद स्वराज में तो पूरी चुनौती और वो आज़ादी की लड़ाई है उनका तात्कालिक लक्ष्य था। असल में तो वो पश्चिम की सभ्यता यूरोप की सभ्यता से लड़ना चाहते। तो हिंद स्वराज वो उसका एक तरह का डॉक्यूमेंटेशन है। तो आज जो हो रहा है वो ठीक उल्टी डायरेक्शन में चीज़ें हो रही हैं। राष्ट्रीय आंदोलन ने उसको कुछ चीज़ों को लाइन पे ले, वो भी कोई हिंद स्वराज की तरफ लड़ाई नहीं थी, रामराज की तरफ लड़ाई नहीं थी, लेकिन उसमें आज़ादी सबसे प्राइमरी टारगेट था। लेकिन अब जो चीज़ें हो रही हैं वो और मुश्किल करती जा रही हैं गांधी की लड़ाई को। लेकिन आप पाएंगे कि दुनिया में जितना भी ग्लोबलाइजेशन का काम तेज़ी से चला है, चीज़ें लौट के वही जा रही हैं। अभी पर्यावरण कॉन्फ्रेंस हुआ तो पर्यावरण कॉन्फ्रेंस में बात घूम के फिर आई कि खाना लोकल खाना चाहिए, क्योंकि दुनिया में खाने का बिजनेस इस तरह से फैला है कि यूरोप को केला चाहिए तो वो लैटिन अमेरिका से लेगा, अमेरिका को केला चाहिए तो वो अफ्रीका से लेगा, किसी को बंद गोभी चाहिए, किसी को मीट चाहिए, किसी को टोमेटो केचप चाहिए। सारे एनिमल रेंच अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में, एनिमल रेंच यूरोप में और अमेरिका में नहीं है। मछली खाना है तो सब बाहर से आता है, तो खाना वहाँ का होगा और फिर उसको बचाने में, उसको संभाल के रखने में, उसको महीना दो महीना मीट को अगर कोई प्रिजर्व करके रखता है, ढो के ले आता है टोमेटो केचप एक जगह से, तो आज ये करेंसी का फ्रॉड दुनिया में बड़े पैमाने पे है, उससे भले ही चल जाता हो, लेकिन उसमें एनर्जी इतनी खर्च होती है खाना बनाने में, प्रिजर्व करने में, प्रोसेसिंग में। पहले का खाना ज़्यादातर डायरेक्ट आदमी खेत से उठाया, तालाब से निकाला, जानवर अगर खाते हैं मांस मछली तो सीधा मार के खा ली, तो उसमें प्रिजर्वेशन वगैरह वाला कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट नहीं था। तो अभी फिर अगर इन्वायरमेंट वाले घूम के वहीं आ रहे हैं कि डायरेक्ट खाएं 50 किलोमीटर से दूर, वो तो टारगेट है कि 50 किलोमीटर से दूर का चीज़ नहीं खाएं। गांधी भी 100 किलोमीटर की बात करते हैं कि हमको 100 किलोमीटर में ही अपना सब कुछ करना चाहिए, तो घूम के फिर वहीं आ रहे हैं। ग्लोबलाइजेशन के खिलाफ जो वर्ल्ड सोशल फोरम बना दुनिया में, अचानक ही सब जगह बन गया। पहले अमेरिका में सिएटल में हुआ तो लोगों ने माना कि डेमोक्रेटिक देश है तो हंगामा इसलिए ज़्यादा हो रहा है, तो उसको भेजा गया दोहा में, कतर में, जो तानाशाही है, वहाँ भी सब पहुँच गए और सबने विरोध वैसे ही किया। तो उस विरोध में भी जो स्वर उभर के आया वो यही आया कि ग्लोबलाइजेशन के पैरेलल अगर कोई चीज़ चलेगी तो वो डाइवर्सिटी चलेगी, वो सस्टेनेबिलिटी चलेगी, वो डिसेंट्रलाइजेशन चलेगा। अगर ये नहीं आया तो दुनिया बर्बाद हो जाएगी। तो ग्लोबलाइजेशन जो कर रहा है वो अपने हिसाब से तो कर रहा है बढ़िया, लेकिन असल में ये प्रोसेस सामान्य आदमी के लिए, चाहे दुनिया के लिए या दुनिया के एनवायरनमेंट के लिए, चीज़ों को और दूर और मुश्किल बनाता जा रहा है।
तो आप ये मानते हैं कि आपको लगता है कि जो एंड रिजल्ट है, या अगर विकास की सही परिभाषा की हम बात करें तो ग्लोबलाइजेशन के ज़रिए नहीं होकर के गांधी के ज़रिए और ग्राम स्वराज के ज़रिए ही होनी चाहिए और वही सही विकास की परिभाषा होगी।
गांधी के जरिए
पिछले दिनों मैं हरिवंश जी से बात कर रहा था तो उन्होंने एक शब्द का इस्तेमाल किया और उनकी एक किताब में भी उन्होंने लिखा था कि गांधी विकल्पहीन है। इस शब्द पे भी अगर हम अब बात करें आज के दौर में, अगर हम पूरे वर्ल्ड लीडर्स की बात करें तो अभी जैसे हमने देखा G20 के मीटिंग में सारे देश के लोग आए, गांधी को जाकर अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित किया, तो क्या आपको लगता है कि वाकई गांधी विकल्पहीन है?
नहीं, आज ना कल जाना ही पड़ेगा उनके पास, उसके बगैर रास्ता नहीं है। जो भी विकास हो रहा है ये बुनियादी चरित्र इसमें मुनाफे का है, इसके पीछे जो असली मंशा है वो। और ये दुनिया में बड़ी लड़ाई है, जैसे माँ बच्चे को पालती है तो उसमें कोई बिजनेस नहीं होता, तो प्रेम का रिश्ता दुनिया चलेगा, एक दूसरे से सहयोग से चलेगा, या फिर हर आदमी एक दूसरे को लूटता रहेगा। यह ऑप्शन कंसेप्ट है कि हर आदमी एक दूसरे को लूट रहा है, एक दूसरे को मारने आ रहा है। ये एक पैरेलल दूसरा यही कंसेप्ट है कि हर आदमी बराबर है, हर लोग किसी को एक दूसरे के काम के बगैर, एक दूसरे की मदद के बगैर काम नहीं चल सकता। हम एक किताब लिखते हैं, हज़ारों लोगों का रेफरेंस हम इस्तेमाल करते हैं और हज़ारों जगह से मदद लेते हैं, और बगैर बोले किसी के दरवाजे पे चले गए कि भैया आपके यहाँ ये किताब है, आपके यहाँ ये दस्तावेज है, और उसको जब लगता है कि हाँ कोई ढूंढने वाला आदमी आया इस ज्ञान का, वो तुरंत आपको उपलब्ध कराता है। वो ऐसा शायद ही कोई कि उसको छुपा के रखे हुए या उसकी कीमत मांगता है, ऐसा मांगने वाला दुनिया में रेयर है जिस जो कोई ज्ञान दे रहा हो तो आपको कहेगा कि इसकी कीमत दे दी। बाजार ठीक उल्टा करा रहा है। बाजार में एक एक सॉफ्टवेयर जो है दुनिया का अमीर नंबर 1 बनवा देता है। माइक्रोसॉफ्ट आया तो, एप्पल आया तो पता लगा कि वो दुनिया का नंबर 1 हो गया। आज टेस्ला नंबर 1 हो गया। एक दो टेक्नोलॉजी जैसे ही एक दो कॉपीराइट बिजनेस होने लायक वाला हाथ में आता है, आदमी दुनिया का नंबर 1 हो जा रहा है। तो बाजार उलट रहा है इस प्रोसेस को। अब ये प्रोसेस सुसाइडल है, ये अल्टीमेटली जाके यही जो एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट और जो आप 20 साल के नंबर 1 को देखिए तो वो कहाँ चला जाता है और क्यों चला जाता है, ये समझना मुश्किल है कि वो क्यों पीछे चला जाता है अगर वो एक नंबर बन गया इससे तो, क्योंकि रोज़ इसमें कुछ ना कुछ नया होना है। तो परस्पर सहयोग वाला लाइन एक चलेगा और एक ही लूट वाला लाइन, जाना वहीं होगा।
जितनी देर से समझ में आए उतना ज़्यादा नुकसान होगा, जितनी जल्दी हम समझ के उस तरफ पलटने लगें। और आज की दुनिया में एक लाभ गांधी से अलग ये हुआ है कि सिर्फ मुनाफे का बिजनेस नहीं चल रहा, टेक्नोलॉजी के लेवल पे भी इतना ज़्यादा चेंज हो रहा है, साइंस के लेवल पे इतना चेंज हो रहा है, कम्युनिकेशन ने इतना, इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन ऐसा हुआ है। तो हम जानते हैं हिंदुस्तान को कि एक एक वैद्य इतना ज्ञान रखे हुए थे, एक एक दार्शनिक इतना ज्ञान रखे हुए थे, लेकिन वो मर गए, उनके साथ वो ज्ञान चला गया। आज के तारीख में ज्ञान की जो बाज़ार में या समाज में इज्जत है उतनी कभी नहीं थी। तो अब ये तेज़ी से ये बदलाव भी हो रहा है, इसका सहयोग मिलेगा उसको।
इसको आप पॉजिटिव बदलाव के तौर पर दूँ,
बहुत सॉफ्टवेयर में ही आप देखिए कि एक फ्री सॉफ्टवेयर का पूरा ही आंदोलन चल रहा है और एक हर चीज़ पे कब्जे का, कॉपीराइट हर चीज़ पे हो उसका आंदोलन चल रहा है।
अपडेशन आ रहा है।
तो उस मूवमेंट को चलाना आज बहुत आसान है, क्योंकि कॉपीराइट फ्री वाला आंदोलन भी काफ़ी ताकतवर है और इस टेक्नोलॉजी से मदद पा रहा है। सरकारों के खिलाफ आप देखिए, हांगकांग में जब चीन ने जुल्म किया तो उस ज़माने में सब चीज़ें इससे, मैसेजिंग से और इससे दुनिया को मिलती रही। आज के तारीख में कोई दुनिया का शासक ये नहीं कर सकता जो हिटलर ने किया था, क्योंकि टेक्नोलॉजी इस पोजीशन में है कि हर चीज़ की रिकॉर्डिंग हो रही है, हर चीज़ को भेजा जा सकता है, हर चीज़ को प्रिजर्व किया जा सकता है। तो इन बदलावों का सहारा लेके हम चीज़ें बदल सकते।
आपकी एक किताब गांधी के कम्युनिकेशन पे भी है, तो अगर आज के कम्युनिकेशन के दौर को देखें और हम उस दौर को देखें, 100 साल पहले की बात करें जब गांधी सत्याग्रह के लिए चंपारण जाते हैं, तो उनका जो तरीका था कम्युनिकेशन का, हालांकि किताब में आपने विस्तार से बताया है, लेकिन दर्शकों के लिए अगर आप बताएं कि वो कैसे बेहतर कम्युनिकेटर साबित हुए।
बेहतर इसलिए साबित हुए कि वो जैसे मुनाफा बाजार का बेसिक चरित्र है और माँ का चरित्र प्रेम है, तो गांधी का चरित्र भी बेसिकली प्रेम है। तो चंपारण में हो या दुनिया में कहीं हो, उन्होंने अपने उदाहरण से, अपने इससे सच सच बातें सामने रखी और ये होशियारी रखी कि इसको कैसे रखना है। उसका ऐसा असर हुआ, जैसे जब चंपारण जाना था उनको तो राजकुमार शुक्ल उनको पकड़ के ले गए, लिटरली टिकट कटा के और 2 बार फेल होने के बाद पकड़ के ले गए। और जब वो बेतिया गए एक हफ्ते के बाद, सिर्फ मोतिहारी के बाद एक हफ्ते बाद, तो 10,000 आदमी स्टेशन पे था। ट्रेन को बाहर रोकना पड़ा क्योंकि आते तो यहाँ एक्सीडेंट होता।
अभी 10,000 आदमी तक गांधी का मैसेज कैसे पहुंच गया? न फ़ोन था ऐसा, न अखबार थे, न अखबार कोई बिहार से ही अखबार नहीं था, चंपारण का कौन कहेगा। तो ये कम्युनिकेशन गांधी का इसलिए गया कि उसके पीछे उनकी अपनी सच्चाई थी। पहली गिरफ्तारी उन्होंने अपनी पेशकश की, सबसे ज़्यादा दिलेरी उन्होंने अपनी दिखाई, उसके बाद तुरंत ये बातें फैली चारों ओर, और ये कि दुनिया से एक कोई ऐसा आदमी आ गया है बाहर से जो हमको मुक्ति दिला देगा इन सब से। तो गांधी के कम्युनिकेशन में सच्चाई, पर्सनल उदाहरण, इन चीज़ों की सेंट्रलिटी है। आज के कम्युनिकेशन में बाज़ार का फ़ायदा करा देना कि हम जो कम्युनिकेट करेंगे हमारे इतने हिट्स आ जाएंगे, हमारे इतने दर्शक आ जाएंगे, हमारा सर्कुलेशन इतना हो जाएगा और उसके बेसिस पर हमारा बाज़ार का रेट बढ़ जाएगा, हमारा ऐड का रेट बढ़ जाएगा और हमारी कमाई। तो कम्युनिकेशन के इस बेसिक पीछे जो स्वार्थ है उसमें फ़र्क है, और गांधी उसमें प्रेम को, सच्चाई को, अपने उदाहरण को, इनको रखते हैं, तो इसलिए वो कम्युनिकेशन ज़्यादा ताकतवर है। और इसी के बावजूद, इसी के बल पे गांधी आज मरने के 70-80 साल बाद भी इतने ताकतवर हैं। जिन लोगों ने उनको गोली से मार दिया वो भी आज अगर डरते हैं किसी से सबसे ज़्यादा तो गांधी से ही डरते हैं। अभी भी गांधी के पुतले को गोली मारने की ज़रूरत पड़ती है लोगों को, तो वो इसलिए कि जो बातें जो तरीके से वो कह रहे थे उसको संभालना अभी सारे मुनाफे और सारी ताकत के बावजूद पॉसिबल नहीं।
हम गांधी पे ये बातचीत जारी रखेंगे और गांधी की महिला ब्रिगेड, ये किताब अरविंद जी की आई है अभी, उस पर बात करेंगे और गांधी के कुछ और पहलुओं पर अगले अंक में।